हमारे हाँ सबसे उच्च कोटी के दान में से एक दान माना जाता है क्षमा दान और क्षमा दान को दान की स्रेणी में इसलिए रखा जाता है क्योंकि हम ये बानते हैं कि दान हमेसा एक योग्य वेक्टी को ही देना चाहिए अगर किसी ऐयोग्य वेक्टी को दान देते हैं तो वो हमें कभी भी मन की सांती नहीं देगा इसी परकार क्षमा को भी एक दान माना गया है तो क्षमा दान भी उस वेक्टी को देना है जो योग्य हो जो आत्म गलानी से भरकर आपसे एक शमा मांगे तो आप उसको माफ कर दीजिए लेकिन केवल और केवल दिखाने के लिए अगर आपको कोई सोरी बोल रहा है माफी मांग रहा है तो उसको माफ करने की जरूरत नहीं है जैसे वो आपको दिखा रहा है कि वो आप से सोरी बोल रहा है वैसे आप भी उसको दिखाईए कि आपने उसको माफ कर दिया है और यदि कोई ऐसा वेक्ति है जो आत्म गलानी से भरके आप से माफी मांग रहा है उसको अपने की एका पच्टावा है तो ऐसे वेक्ति को जरूर माफ कर देना चाहिए क्योंकि वह वास्तों में उस शमादान के योग्य वेक्ति है